ख़वरे खेथी के कारिकरम मा आप मन के स्वागा थे जै जोहार सबसे पहली आज के खेथी के खास ख़बर क्रिसी के छेत्र मा हर्दम नवा नवा बदलाव आवत्री थे अब ये बदलाव ला जान के किसानमन खेथी करी तो माला बहुत फैदा होई च्थी गवं मा 15 उध्याले, पांच उध्याले की माः विद्याले, चार क्रिषी अभियांत्रीक माः विद्याले और परशुची किसा दुद्धु परद्योगे की ऑव मतश्ची की एक एक माः विद्याले है ये अनुसंधान केंद्र आव विद्याले मा धान, तिरहन, दलहन, उद्यानिकी आव वनाजदी फसल मा अनुसंधान करे जाही। पशुधन विकासल प्रत्वित्ता दिये जाही। मुर्गी पालं करके बहुत लाब कमाये जा सकत है। मुर्गी पालं बर ऐसे स्थान के चुनाव करना चाही। जहां आवा गमन के सुविधा हो, पानी और बिजली हो और अंडव माज विके के विवस्था हो। मुर्गी के घर जमन से धाय फूट कूचा होना चाही। अब जावान बर धान, भोसा, लकड़ी के बुरादा आद होना चाही। अच्छा नसल के चुजा खरिद के और तालिस घंटा के भितर फांग तक पहुचा देना चाही। प्रतेक चुजा के चोचला पानी में डुवा के छोनना चाही। चुजा के कमरा मां 24 घंटा हलका रोशनी भुना चाही। पानी रोज ताजा भरे आना चाही। मुर्गी ले भोजन मां अनायाग जिसे मक्का, गहों, जोयार आवी देना चाही। इकर ले मुर्गी स्वस्थ अवजंदार होते। नवा नवा किसम अपनाय ले और नवा नवा बीच के उपियोग करे ले उखर से गुणमत्ता और उत्पादन दूनों में सुधार होते। टमाटर लगाय के प्रमूग तीन मौसम होते। जुलाए अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर दिसंबर। कोनों भी मोसम मां टमाटर लगाय के पहली नर्शरी डाले जाथे। उल्बने उत्पादन बर बने वरायटी के चेयन् करेजाथे। टमाटर के खेती में हमर क्रिसक भाईमन सबले जादा जन वरायटी के उत्पादन ले थे उगर ना होरे अर्काविकास। अर्काविकास वरायटी के टमाटर ला बोल मा प्रती हेक्टेर पाचू 500 ग्राम बीच पर रहात हो थे। सफलता अगर कोनों किसान हां नवा जानकारी की हिसाब से खेती किसानी करके सफलता प्राप्त करते तो ओखर सफलता से आउग किसान मल्ला घलो प्रेढ़ना मिलते अजकल जारतर किसान भाई मनहा धान और गिहु के फसल के अलावा सबजी भाजी के खेती घलो करता वै अवपन आर्थी किस्तितिला मजबुद करता वै अई संभी ग्राम केचुआ के किसान अजय भीया हा अपन एक इकड़ के खेत मा सेमी के सबजी उननत तरीकले करता वै है कि अपनों पादनला वह बाजार में बेज के लगभाग चानिस में पैंतालीस जार रुपया तक क्यांदनी प्राप्त कर लिए उगर यह ज्यादा पादनला देख के दूसर किसान घरों पर उना ले सकते और उन्हों मनहोंने तरीकले खेती लगा के अपन आर्थी किस्ति दिला मजबूत कर सकते आज की अंक मपसद के खेती संबंधी नवा नवा जानकारी लेके फेर मिल वो तब तक बर जै जोहार ये लो और बताओ बस अरे ये क्या भाईया जी बस इतनी सी रसाइनी खत किसानी छोड़ रहे हो क्या किसानी नहीं नादानी छोड़ रहे हैं मिट्टी की जाज कराई है अब तो लाला जी जितनी जरूरत है उतने ही उर्वरक खेत में डालेंगे हाँ किसान भाई आज ही अपने जिले की नस्दी की भूमी परिक्षण प्रयोगशाला में मिट्टी की जाज जरूर करवाए उपन बनाए रखें उपादक्ता बढ़ाएं खर्चा घटाएं और बहुमूल्य विदेशी मुद्रा बचाने में भी सहयोग दें और हाँ धीनी गती से नाइट्रूजन उपलब्ध कराने वाले उर्वरकों जैसे नी लेपित यूरिया को प्राथ लिकता दें और यूरिय तु फिकर ना कर गोलू की अमा अब की बार अपनी डाल खुख गलेगी क्या मतलब जी अब की बार एन एफ एसम के तहट डाल की पैदावार को बढ़ाने के तरीकों को दिखाने के लिए देश में एक हजार शेतर चुने गए हैं जिसमें हमारा इलाका भी आ गया है पर इस सरकार ने दलहन का समर्धन मुल्य भी खूब बहा दिया है और इनकी खरीद का भी पूरा इंतिजाम कर लिया है इससे आंदरी बढ़ेगी और फिर हमारा गोलू अच्छे स्कूल में जातर के क्रिशी वग्यानिक बनेगा हाँ को सब्सक्राइब किसान कॉल सेंटर विश्य शक्जिसे खेती के बारे में सलाले रहा था सुबह भी रात को भी किसान कॉल सेंटर सुबह 6 बजे से रात को 10 बजे तक खुलता है किसान भाई क्रिशे संबंदे समस्याओं का अपनी भाषा में तुरन समाधान पाने के लिए पूरे भारत ने किसी भी फोन से किसानों का दोस्त किसान कॉल सेंटर घुमड घुमड के बरसे बादर घुमड घुमड के बरसे बाजर हां सत हवै किसान अरे हरियर लुगरा धरती पहिने अरे छतिस गड के साने धान संगी छतिस गड के सान धान अरे जवार घुमड के सान धान हमर बीच में इंद्रा गांधी किर्शिश विश्विद्याला की विश्यसरी स्री एसस टुटेजा जी और दुसरीया जों कुर्सीम बेठे तेरे तुमन जानबे कर रहा था हो चतिस गड के खेती की सानी भारी करांती लाएं विवल चावड़ा जी आप उमन के स्वागत है है जय जोहार है संगी हो आज हमाना हाइब्रीड जों धान हो थे तेखर बारे में चर्चा कर वो तो हाइब्रीड से संबंदित कोई भी सवाल तुहोरो मेर हो ही तो तुहुमन सीधा फोन लगा के हमर से बात कर सकत हो फोन नंबर इपर तुमल में बता दाओ एक आठ शुन् करत हो पुराना परंपरा से अब हाइब्रीड धान के खेती करे के एक च्शा है तो उकरबर विश्थी जानकारी आप मन से चाहूंगा दिखी जो हाइब्रिड धान है यदि हम संकर धान कहें तो संकर का सीधा सीधा मतलब होता है कि ज़्यादा उत्पादन देने वाला संकर धान दो होता है कि वो दो के क्रॉस से बनाया जाता है और जो इसकी उत्पादन छमता होती है बहुत अच्छी होती है लेकिन इसमें एक विशेष चीज का ध्यान दखना पड़ता है कि संकरधान जो है वो अच्छा कंपनी का अच्छा से बनाया हो जिस जलवाईू के लिए है वहाँ के लिए अनुसांसित किया गया हो ये बरांती पहले रहती है किसान भाईयों के बीच की जो संकरधान होते हैं उसमें बीमारी जादा आती है, कीड जादा आते है ये एक मिथ्या है येदि हम अच्छे धंग से विज्ञानिक धंग से इसे खेती करें तो संकरधान को जो है उसका उत्पादन अच्छा प्राप्त होता है इसमें नुकसान के कोई सम्हावना हमको नहीं रहती जी जी आपका जन्ना चाहता है मेरे को जानकारी चाहिए बीन आर मैं तो नौ साल से बो रहा हूं अधी कुछ पादन रहूं अच्छे हूं पर इसमें लगातार बोने से क्या हूं उसमें पोसकत्तव खतम हो जाए क्या और और कौंस अच्छ ऐसा धान है जिसमें हमारा और अच्छा प्राफिट हो देखिए जो धान लगातार लगाने की बात है तो चाहे आप जो हमारे परंपरा का धान है जिसमें हम कहें महमाया स्वर्ना कोई भी या हम संकर धान कहें देखिए धान की खिती अपन लगातार करते रहें तो हो सकता है कि इसमें केड़े बिमारी ज्यादा आते हो इसके लि बीज हम दूसरे साल प्रयोग में नहीं ला सकते हैं यानि संकरधान का जो बीज होता है हम उसको एक ही साल लाएंगे संकरधान में एक खासियत होती है जो हम दो धान कहते हैं जो हमारे दूसरे धान है और संकरधान उसमें एक ही अंतर होता है कि जो हमारी परांपरा का धान है चाहे वो कोई भी फसल का हो, चाहे कोई भी किस्म का हो, उसको हमको हर साल बदलना पड़ेगा। बाकी जो धान आपको लगता है, वैसे ही इसमें भी अपन धान लगा सकते हैं। अनुसंसित की गई है, क्योंकि आज बजार में हम देखेंगे, तो हमको 50-75 कहीं कहीं सो किस्म की भी संकरधान मिलती है। लेकिन जो अनुसंसित की गई है, जो विस्विद्याले के द्वारा, उसमें मैं किसान भायों को बता दूँ तो आप नाम नोट कर लिए। अनुसंसित की गई है, वो है वी एन आर 204। ये जो जाती है, देखिए, यहाँ पे दो विमारी ज़ादा आती है, एक तो है जुलसा और दूसरा है जुलसन। ये दोनों बिमारियों के लिए सेहनसील है, खासकर ये इटली के लिए कहों तो इटली के लिए बहुती उप्युक्त है, जो एक दूसरी विराइटी जो इंदरा गांधी क्रिसिव इस्विद्याले द्वारा निकाली गहीं इंदरा सोना, ये भी एक बहुत अच्छा उत्पा में प्राफ्त कर सकते हैं, तो किसान भाई को सला दूँगा कि हमिसा जो पिस्विद्याले दौर अनुसंसी धान के किसमें, उन्हीं जातियों को लगाएं, जी, जी, मेरा नाम चंदरकान सुनकर है, मैं राविली अभणपूर से हूँ, मैं दो साल से हाईप्रीड धान का ख दूसरा है, तो पहला बुरर के लिए कि स्काउटिंग करें आप समय समय पर देखें कि कितना पॉपलेशन है उसमें और उसके साब से जब एटी लेवल आता है, उस समय पर में जो भी विश्विद्याले ने कहा है उस तरह की दवाईयों का उप्योग करें और माहू लेटर पार्ट में आता है, जब भना हो जाता है, तो उस समय उसकी जो रिकमेंडिट दवाईयां वही करें, दो ही में है, जब ज़्यादा बारिश होती तो कभी कभी में जाता है, तो ये तो तीन चीज़ों का अगर ख्याल रखेंगे तो असानी से किया है, दिखिए मैं आपको बता दूं कि कीट के लिए हमेसा हमको समन्वित कीट नियंतरन विदी अपनानी चाहिए, हाइब्रिड धान में यही होता है किसान को भ्रांती होती है कि इसमें कीट जादा आएंगे, यदि हम सुरू से कुछ विसेश सावधानी रखें, जैसा कि ग्रिस मकालिन जुताई आ प्रकास पसर उपाई कर दें, तो हम इसमें नियंतरन पा सकते हैं, इसके अलावा जो है हमको प्रकास प्रपंच और जो अभी नए अनुसंदान के द्वारा प्राप्त हुआ है, कि यदि हम फेरोमेन ट्रेप का उप्योग करें, तो जो खास कर जो दो कीट हमारे 36 गड़े म है, मैं बोरिया कलास आया हूँ, मैं यह जाना है, हाइबरीड धान के लिए मैं जाना चाहिए, रसानी खात के बदले में गोवर खात का महत्वा, यह उम प्रती एकड की इतना डालना चाहिए, और जी आप बदाओ के समीं, तो जी देखिए, हमको इसमें भी मैं कहूं कि सम मनमित पोसक तत्तों का प्रबंद करना चाहिए, यानि हम कुछ मात्रा अकार्बनी कुर्वरक और सेस मात्रा कार्बनी कुर्वरक से देना चाहिए, देखिए, धान में हम तीन जैविक कुर्वरकों का प्रयोग कर सकते हैं, पहला तो है नील, हारित, काई, इसका प्रयोग ह खाद या वर्मी कम्पोष्ट उपकलब्द है, जमीन की तयारी के समय उसको डाल दें और इसके इलावा धान में खास कर यदी हमारे पास सुरु में पानी की सूविदा उपकलब्द है तो हमको हरी खाद लगानी चाहिए इसमें सन और रेचा लगा दें और उसके बाद उसको पलटने के बाद उसको हम उसके इसके बाचू करके लगी पूछे दिने मैं यह जन्ना चाहता हूं कि आज अगरा अच hon की बात हम कर रहे हैं आज गाउं का किसान कैसे पहचानेगा कि यह तो is पीधान के बात करते हैं तो उसके किस्म जो रहती है जैसा उसका दाना रहता है वैसी जब उसकी फसल आप उगाएंगे तो वैसा ही दाना उसका अगले सीजन में भी आएगा और आप उसके बीच को देखेंगे तो एक समान दिखेगा आपको हाइबरीड की बीच को अगर हम तो यह हाइबरीड बीच है इसको जो आप लगाएंगे तो जरूरी नहीं है कि ऐसा ही दाना आपका अगले सीजन में आए क्यों क्योंकि इसको दो अलग-अलग किस्मों को मिला करके बनाया गया है हाइबरीड येशन में एक मेल होता है एक फिमेल होता है और कई बार आप हाइबरीड बीच और ओपी बीच जो जब दोनों सामने सामने रखा हुआ है तो ओपी का बीच आपको साफ और सुनर एक तरह का दिखेगा अबर हाइबरीड के केस में ऐसा नहीं है इसमें कुछ आपको खुले हुए इसके उपर का जो हसक रहता है कभी-कभी खुला हुआ दिखता है कुछ एक इसके अंदर में दाना बड़ा दिखता है इसका कारण यह है कि जब परागन होता है परागन होने के बाद में बीच के अंदर में दो भाग होता है और इसका जो एंडो स्पर्म होता है वो भी चुकि हैबरीड होता है उसका साइस अपने मदर से या तो तो छोटा हो सकते है तो बड़ा हो सकता है इसलिए देखने में कई दर्पे आप देखेंगे कि बीट बीज देखने में उतना सुन्दर नहीं दिखता है और कई बार किसान भाई लों किसमें पाल ये लोक सोचते हैं कि अगर उसका ऊपर खिलका खुला हुआ तो यह जमेंगा नहीं ऐसा कता हुब ऊपर का चिल्का अगर निकल भी जाता है तो भी वो चावल जमता है सरफ पालेश किया और या चावल ली जमता क्योंकि उसके अंदर से बीज वाला हिस्सा कट जाता है तो इससे घबराएनी किसान भाई हाई किसी भी कमनी का आप ठाके देखेंगे तो उसमें कुछ प्रतिशत ऐसे होंगे जो खुले हुए रहते हैं और उससे जर्मिनेशन पे या उसके फसल पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ागी तो थोड़ है तो थोड़ा एक आधा मिनट के अन्भाव पताते हुए आपके बातल पहली कर वह एक छोटे स्पोन आया तेल पहली ले था हां हलो सीतर मिया नमस्कार नमस्कार हाई कोन बोला था जम्मों भाव स्यास अधर भाव भी लगाना बदा ही तुम अलना सब जन्न जाय जो हार क अच्छा हो एकर बारेम जन्कार हां एकर बारेम अभी बताये घलूरी से क्यों किसान के नाम बता दो दिखिए कि और बाकी जो किसान भाव सुन रहे हैं उसको एक अच्छी तरह से लिख ले क्योंकि संकर धान में तभी फायदा है जबकि हम अनुसंसित जातियों को है उसमें च्छतिसगर इंदरा गांधी करिसी विसी देले द्वारा निकाला गया इंदरा सूना वी एन आर सीट द्वारा निकाला गया वी एन दोसो चार के आरेच वन एराई छेहजार चारसो चवालीस और पी एच बी इक तर ये मुख्य-मुख्य धान है इसके लावा अ अनुट संसित किया गया है लेकिन ये मुकहिदने किसानभाई उसी धान को लगाएंगे जो की यहां के छेतर के लिए अनुब्य है हाँ तो आप बताओ आप न भौण गण ग़लाओ है अनुट मैं 윤स्रीकां कंद्राकर ग्राम चर्मुडिया कुरूद धंतरी जीला के रहने वालों हुआ हम हाइब्रीड लगा थान तो हम यह चीज के बहुत फायदा मिली इस की सुरू में बीमारी कम होते का बार डिस्टेंस का भी रते है और दूर दूर लगा है के कारण में मैक्रो नेट्रिन के भी कमी हा कुछ तक कम पदा चलते हैं और पौधा गुच्छा मेरा थे तो यह हर्वेश्टर से हम कटिंग करते हैं तो वह में भी स्वीधा होते जल्ली गिरे नहीं जी जी मन बहुत अकन फायदा है आज आज आप का जानना चाहत हो सरु से आप मैं यह जानना चाहत हूं कि श्री पद्धत यह हाईब्रीड तुनों में अंतर का हो सकते हैं दी दिखिए हाईब्रीड जो है एक अलग चीज ओ गई और जो विधी है आपने पूछा स्री विधी जैसे कि हम रूपा लगाते हैं बियासी करते हैं खुर्णा करते हैं तो सुरी विधी एक लगाने की विधी है चाहे जो हम स्रीवीधी लगाते हैं उसमें बीच की मातरा कम लगती है तो हम देखते हैं कीमत के चलते संकरधान को खास कर जरूर स्रीवीधी में लगाना चाहिए इसमें मुख्ये जो चार पांच बाते बता दूं कि इसको दूर दूर लगाते हैं 25 से 25 सेंटीमीटर में एक जगा एक ही पोधा लगाया जाता है नीदा नींतरण के लिए इसमें वीडर का प्रियोग किया जाता है इसकी एक खास चीज़ यह कि इसमें जल हमेसा भर कर नहीं रखना पड़ता यानि जल को हम उतना ही भरें जिसमें जमीन में नमी बनी रहे भरार न होने पाए ये मुक्खे बा हो थे एकर कारण का है देखिए इसका जो मैं कुछ मुख्य बाते बता हूं उसके लाव भी मलचाओर जी कुछ बाते बताएंगे देखिए पतला और मोटा धान तो दोनों में होता है जैसे हम कहें कि महमाय मोटा धान है यदि हम कर्मा मासुरी को निकाले तो पतला धान है वै किसानों के पास में चैन करने के लिए बहुत सारी गुंजाइश होती है कि उसको अपने बजार के हिसाब से पोहा के लिए चावल के लिए इटली के लिए पतला मोटा बारिक उसी तरह से हैब्रीड में भी आप देखेंगे आज की तारिक में तो जिस तरह से विग्यानिक इसमें महनत कर रहे हैं इसमें भी सभी तरह के धान आपको उपलब्ध है कोई अगर बासमती टाइप का लगाना चाहरा है तो उस तरह कभी इसके अंदर में अपलब्ध है कोई मोटा लगाना चाहरा है उस तरह कभी है कम से कम अवधी कि अगर हम बात करें तो सौ दिनों से लेकर के और जाज़े सादा डेड़ सो दिनों तक के हाइब्रिड आज की तारीक में बाजार में उपलब्ध हैं और आने वाले समय में हाइब्रिड में आकर हमने सामने तर यह देखा है कि दस से लेकर के 20 प्रतिशत तक उत्पादन इसमें वराइटी से अच्छा आता है तो जब 20 प्रतिशत आप सर्फ एक चीज को बदल करके उत्पादन बढ़ा सकते हैं एक तक्नीक को बदल करके तो यह तक्नीक धीरे-धीरे फैल रही है और 36 गड़ में खास करके बड़ी तेज आपके नाम बता हो का हूं नहीं है जो सामान्य धान की खेती के लिए अनुशंशा है वही युनिवसिटी की अनुशंशा है कि उत्रही खाद आपको हैब्रिड में देना है इसका गुण है जनेटिक गुण है इसके करण इसका उत्पादन बढ़ जाता है आपको उतनी मात में खाद लगाना है जितनी मात्र में अपनी किसमों में खाद लगा रहे हा है हाधा हतना जहां पूछना चाहा था कि अभी कुछ दिन पहली पेपर में च्छते रही से कि हाई व्रीज के धान है मतलब जादा फायदा नहीं करते नुक्सान करते करते कि मैं हाँ अपन खेज में उपयोग करें होना तो मौला बढ़िया फायदा करते हाँ अब इच्छे हुई सवाल के जवाद दी समय सर है देखिए जांगड़े जी आपको मैं बता दूँ कि कोई भी चीज को यदि हम बेग्यानिक पदती से लगाएं तो उसमें नुक्सान की संभौना नहीं होती नुक्सान सभी हो सकता है कि जब कि संकर धान ठीक से न बना हो तो आप हमेशा ये देख लें कि अनुसंसित धान को लें विस्वसनी दुकान से लें और जो पेपर में या कुछ आप जो कहेंगे भांतियां हैं यदि हम बेग्यानिक विदी दौरा किसी भी चीज को लगाए तो उसमें नुक्सान के संभावना नहीं रहती। कैसे प्रतिरोदक शम्ता इसके अंदर में ला सकें और आने वाले समय में मुझे उमीद है कि जिस तरह से हमारे देश में वेग्यानिक गंड लगे हुए हैं कमणी लगी हुए हैं और टीम लगी हुए हैं तो अच्छी किसमें और आएंगे आज की तारीक में आप हां संग्याप पुछा हां मेरा नाम सहलिस साहुए ग्राम हम लेडी से आप लेक में बर रोको था हमारे ट्ल्फोन तेला पहिले ले था ने हां हलो इतल भीया नमस्कार भाई कोन बोला था दाने अंदर साहु बोला था भीया हर्का नंबर दो से अरे वाब बढ़िया जी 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 जैसा भी डॉक्र सामने बता है कि हाइब्रेट धान श्री पद्धति या एक एक जगा पर एक ही सीडलिंग लगाना होता है सामनेता जो अनुशंशा है वो छे किलो प्रती एकड की है और अच्छी तरह से कर आप नरसरी का प्रबंदन करते हैं तो कई किसान प्रती है शरूर में विगर बहुत अच्छा रहता है बहुत तेजी से अच्छे कन से निकलते हैं इसक अंदर में तो एक पॉधर भी लगाने पर आरासानी से उसको घेर लेता है करते को अनुशा है पुछा पाज़ ऑल्स तिति में जो आपकिसम लगा रहे हैं उससे जितन भी हाइबरेट आज की तारिक में रिलीज किये गया है 15 से 20 प्रतिशक ज़्यादा उत्पादन देने की शमता रखता है जी जी हाँ संग्याप पुछाओ मेरा नाम सेलेट साहुई ग्राम अमलीडी से हाइबरेट धान में कौन से खाट डाल थे कर जानकारी लेने हाँ yeah देखें सेलेट ची मैं बबतायूं कि इस बात को मैं बार-बार भोल रहो कि जो संकर धान है दूसरा धान है देखी इसमें जो खाद की मातर होती है उसकी आउधिक अनुसार अंसुनसित की जाती है दूसरी जो मुखे बात होती है कि हम मृदा परिक्षण कराने के बाद हम इसमें खाद का प्रियोक करते हैं माती परिश्चनल लेकिन जो एक समानिता है वो हाइब्रिड धान में जी सो से एक सो बीस कि रहा हाँ हलो हाँ कौन बोला तरहाई राम-राम हाँ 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 पूछा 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 ना कि जैसे तरहा लगाती नामन तो